So hello guys, welcome back to the another video of MP seventy TEACH. सबसे पहले तो मेरा आपसे निवेदन है, इस वीडियो को ऑफ टॉपिक आप बिल्कुल भी मत समझना, क्योंकि ऑन टॉपिक वीडियो है। आप लोगों ने कहीं ना कहीं इंटरव्यू देखा होगा या फिर कहीं नई इंटरव्यू देखा हो, तो मैं आपको बता दूं, जो एक चैनल न्यूज़ चैनल है उसने एक इंटरव्यू लिया एक बंदे का जिसने गैम्बलिंग ऐप में खेल खेल कर, मैं गैम्बलिंग ऐप के नाम नहीं बताऊंगा, आपको पता है महेंद्र सिंह धोनी प्रमोट करते हैं उसको, सचिन तेंदुलकर प्रमोट करते हैं उसको, उसको प्रमोट करते हैं हमारे चीकू भैया विराट कोहली, सारे के सारे सब लोग प्रमोट करते हैं उस ऐप को। और उस ऐप के अलावा भी बहुत ज़्यादा अलग अलग गैम्बलिंग ऐप आते हैं जिनको प्रमोट करते हैं। तो मैं उन गैम्बलिंग ऐप के नाम तो नहीं लेना चाहूँगा, लेकिन सब लोग उसको प्रमोट करते हैं, ठीक है, इतना आप याद रखो। अब उनमें उस बंदे ने क्या किया कि उन सब में टॉपिक लगा लगा के, उनमें पैसे लगा लगा के 96 लाख का कर्जा कर लिया। अब उसकी मम्मा भी उससे बात नहीं करती है और उसको सब लोग सट्टेबाज कहते हैं। उसने सुसाइड अटैम्प्ट भी यहाँ तक किया। अब उसने सुसाइड अटैम्प्ट किया और ये सब बात उसको न्यूज़ रिपोर्टर को बताई, तो न्यूज़ रिपोर्टर ने सब उसको समझाया वगैरह। बट ये सही सही है क्या ये गैम्बलिंग ऐप खेलना? और गैम्बलिंग ऐप का मैं फ्री फायर में क्यों बोल रहा हूँ, तो फ्री फायर का इसलिए बोल रहा हूँ, फ्री फायर में जो हमारे क्रिएटर्स है वो एक नहीं दो नहीं, हर महीने एक एक तो डेडिकेटेड वीडियो बना देते हैं उसके ऊपर कि गैम्बलिंग ऐप पे आप टॉपअप करोगे टॉपअप करोगे। दूसरा है कि हमारे जो इन गेम एक वीडियो बनाते हैं, मतलब कि कुछ लोग बताएंगे फ्री डायमंड मिल रहे कैसे लो, थंबनेल पे फ्री डायमंड लिखेंगे और वहाँ पर वो लोग पूरा का पूरा सट्टेबाज ऐप का बताएंगे कि पूरे सट्टे वाले ऐप में जाओ, कलर ट्रेडिंग के अंदर जाओ, स्मॉल बिग लगाओ, छोटा मोटा नंबर लगाओ, और ये पूरा का पूरा एक जाल में आपको फंसा देंगे। उनकी ऑडियंस एक एक दो दो लाख जा रही है, तो कम से कम वो पचास पचास हज़ार या तो चलो मान लो सब लोगों को मिलकर पचास हज़ार लोगों ने तो उस गेमलिंग ऐप को डाउनलोड कर ही लिया होगा। अब क्या रहता है, उनमें से आधा से ज़्यादा बच्चे रहते हैं, वो लोग बोनस से खेल लेते हैं और बोनस को विड्रॉल करने के लिए फिर क्या करते हैं, अपने बैंक अकाउंट के, अपने पेरेंट्स के बैंक अकाउंट को तो लिंक करना ही पड़ता है, तो वो अपने पेरेंट्स के बैंक अकाउंट को भी लिंक कर लेते हैं। उसके बाद क्या होता है, उनको पचास पाँच रुपये जीत जाते हो, फिर उसको विड्रॉल कर लेते हैं। फिर उनको लगता है यार मेरे को नई गन स्किन आई है, टॉपअप करूंगा मैं, तो वो वापस से जाते हैं, उसमें पचास रुपये डालते हैं, जीते पाँच रुपये डालेंगे पचास रुपये। उनको ये नहीं दिख रहा है कि उन्होंने पाँच पचास रुपये जब गए उनके तब जाके उनके पाँच रुपये आए हैं। ऐसा सब जगह पे होता है, स्टॉक मार्केट में भी होता है, सब जगह पे ऐसा ही होता है कि आपका भाव एकदम से सौ रुपये बढ़ेगा और पचास रुपये घटेगा, फिर अगले दिन सौ रुपये बढ़ेगा, फिर पचास रुपये घटेगा, तो आपको लगेगा कि नहीं पचास रुपये घटा है, लेकिन असल में तो वो सौ रुपये और बढ़ा हुआ है। तो ये सब चीज़ आपको जो मैं बता रहा हूँ गैम्बलिंग ऐप्स वो लीड टू डिस्ट्रक्शन है। अब मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ, देखो भैया gambling apps lead to destruction, ठीक है, ये बात याद रखना। अगर गैम्बलिंग ऐप आप फ्री फायर में खेलते हो तो मेरा एक दोस्त है जेड एन एक्स लोकेश करके, तो वो भी क्या करता है भाई, टॉपअप करने के लिए गैम्बलिंग ऐप में जाता है, पापा से पचास रुपये लिए, अब वो उसको गैम्बलिंग ऐप में डालेगा, जीता तो भी गए, अगर क्योंकि जीता तो क्यों गए, जीता तो भैया गैम्बलिंग ऐप में जीता तो टॉपअप कर देगा तो भी गए, और हारा तो भी गैम्बलिंग ऐप में गए। मतलब भाई आना तो अपने पास तो कुछ नहीं है ना उससे। आपको अगर गेम में टॉपअप लगाने के लिए आप सट्टेबाजी कर रहे हो तो भाई आपसे बड़ा मूर्ख कोई नहीं है। और इस पर मैं आवाज़ उठा रहा हूँ, ठीक है, मेरे लोग पचास लोग देख लेंगे, दो सौ लोग देख लेंगे। अगर इस पर स्काई लोड आवाज़ उठाता ना उस टाइम पे, अगर वो बंदा जीवित होता इस टाइम पे, तो वो अगर आवाज़ उठाता तो उसकी क्रिएटर्स के पास आवाज़ जाती। अभी क्या हमारे क्रिएटर्स तो सो रहे हैं, फ्री फायर को भी मना करना चाहिए कि आप लोग गेमिंग ऐप का प्रमोट मत करो। आप अगर हमारे चैनल पे हमारे क्रिएटर को हमारे वीडियो बना के डाल रहे हो तो इस पर आप गेमिंग ऐप का प्रमोशन ना करो।
यहाँ तक कि मेरे गांव के छोटे छोटे बच्चे, सत्रह सत्रह साल के बच्चे भी जो वेबसाइट रहती है कलर ट्रेडिंग वाली स्मॉल बिग, उस पर फंस चुके हैं। वो लोग भी उस पर टॉपअप करते हैं, उस पर मतलब पैसे लगाते हैं, पाँच रुपये लगाते हैं, पहले पाँच रुपये लगाते थे, आप पचास रुपये लगाने लग गए, फिर कल से पाँच हज़ार रुपये लगाएंगे, फिर पाँच हज़ार रुपये उनके चले जाएंगे, फिर माथा उठेंगे, कुछ नहीं करेंगे, कुछ नहीं होगा। ये एक है देखो गैम्बलिंग ऐप आपको ऐसा नहीं है, जॉब की तरह नहीं है कि आपके ऊपर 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 जाता जा रहा है, इसका ग्राफ डाउन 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 जाता रहता है। अगर आप गैम्बलिंग ऐप का प्रमोशन करते हो अब तो भाई बहुत ही गलत बात है अगर आप करते हो तो। लेकिन अगर ये ऐसा जॉब नहीं है कि आपकी जॉब की तरह नहीं कि लाइफ सेट है, अगर आप गैम्बलिंग ऐप पे पैसा लगा रहे हो तो इसका मतलब ये नहीं है कि आपकी लाइफ सेट है, आपकी लाइफ नीचे जा रही है, बिल्कुल भी सेट नहीं है। तो आप गैम्बलिंग ऐप का पहले तो ना प्रमोशन करो, ना गैम्बलिंग ऐप को यूज़ करो, क्योंकि क्रिएटर्स का काम है प्रमोशन करना, बताना है। अब जब धोनी जैसे बड़े बड़े महानतम बता रहे हैं तो हमारे फ्री फायर के क्रिएटर्स तो भाई मतलब मत कहलाओ यार, ये सब मेरे को पैसे नहीं बनेंगे, फिर मेरी रिवेन्यू जनरेट नहीं होगी, फिर मेरे को गैम्बलिंग ऐप का प्रमोशन करना पड़ेगा। तो मैं क्या बोल रहा कि हमारे फ्री फायर के क्रिएटर तो करेंगे ही सही ना भाई, बड़े बड़े जब क्रिकेटर्स लोग, बड़े बड़े फुटबॉलर्स लोग प्रमोट कर रहे हैं इन सब चीज़ को, तो भाई हमारे क्रिएटर्स तो करेंगे ना। मैं क्रिएटर्स की गलती नहीं बताता हूँ कितनी ज़्यादा ही है, तो इतना महानतम लोग भी इसका प्रमोट कर रहे हैं, लेकिन मैं आप लोग की गलती बता दूँ कि आप लोग इस पर क्लिक मत करना। क्रिएटर्स की गलती भी है, वैसे रियलिटी है कि क्रिएटर्स को नहीं बताना चाहिए ये सब चीज़, अपने ऑडियंस को देख के, बच्चे ऑडियंस को नहीं देखना चाहिए। सत्रह सत्रह अठारह अठारह साल के लोग भी इसको ट्राई कर लेते हैं और इस गैम्बलिंग ऐप के अंदर चले जाते हैं। तो गैम्बलिंग ऐप से आप बच कर रहो, लीड टू डिस्ट्रक्शन है। पहले पाँच रुपये लगाओगे, फिर पचास रुपये लगाओगे और फिर आप पाँच हज़ार रुपये हार जाओगे। तो उससे अच्छा है कि आप इन सब चीज़ से बच के रहो। यहाँ तक कि अब मैं आपको क्या ही तो बोलूँ भाई साहब, यहाँ तक कि एक एक वीडियो, दो दो वीडियो डेडिकेटेड बनाते हैं, वो ठीक है, आप जितना बना लो उतना बना लो, आपके हिसाब से जितना बना लो उतना बना लो, पर आप थंबनेल पे डालते हो फ्री में मिल रहा है, तो फ्री में कहाँ से मिल रहा है? डायरेक्ट आप बोलो ना गैम्बलिंग ऐप से इस ऐप को खेल के आप इतने रुपये कमा सकते हो, वो ठीक होती है कि इस ऐप से आप कमाते हो तो ठीक है, पर आप बोल रहे हो फ्री में, फ्री क्या होता है भाई? फ्री होता है विदाउट इन्वेस्टमेंट। आप लोग पीछे मेरी गन स्किन देख रहे हो, इसका मतलब आपको लग रहा होगा कि मैंने टॉपअप किया, नहीं भाई, ये गूगल प्ले बीटा में ऑफर आया था, उस टाइम पर ऑफर में मैंने बारह सौ सोलह सौ डायमंड फ्री में कर लिए थे, उस चीज़ को बोलते हैं फ्री में, ठीक है। गूगल प्ले स्टोर से हमें मिले थे, ऑफ मिला था तीन सौ पचास रुपये का, पाँच सौ पचास रुपये को जैसा ऑफ मिला था उस टाइम पे मैंने अलग अलग जीमेल चला के बहुत ज़्यादा फ्री में डायमंड कर लिया था, उससे मैंने एम वन एट एट सेवन की स्किन खुली है, ठीक है। और अगर मैं टॉपअप भी करूँ ट्वेंटी नाइन थर्टी रुपीज़ वाला, तो ये गैम्बलिंग ऐप से कमा के तो बिल्कुल भी नहीं करता हूँ मैं, मैं करता हूँ तो अपने को यूट्यूब से पेमेंट आ जाती है कभी कभी, थोड़ी थोड़ी आठ दस दस महीने में एक बार आ जाती है, तो उससे अगर मैं उनतीस रुपये तीस रुपये वाला करूँ तो ठीक है, वरना उसके अलावा मैंने आज तक सौ रुपये डेढ़ सौ रुपये वाला टॉपअप नहीं मारा है। अगर अब मैं आपको बात करूँ तो अगर आप टॉपअप के लिए कर रहे हो कि टॉपअप के लिए गैम्बलिंग ऐप में खेल रहे हो, सट्टेबाजी में खेल रहे हो, तो बहुत ही बुरी बात है। क्योंकि देखो हमारा देश इंडिया देश ऐसा है, इसमें हिंदू मुसलमान पे बात करनी है, आपको बात करनी है रेप वगैरह पे बात करनी है, बट उसको सॉल्यूशन पे आपको बात नहीं करनी है, आपको एजुकेशन पे बात नहीं करनी है, आपको बात करनी है तो सिर्फ हिंदू मुसलमान, उसका मंदिर तोड़ दिया, वहाँ बांग्लादेश में हो रहा है, बांग्लादेश वाले हमको यहाँ पे खाने नहीं देने आ रहे, हम बांग्लादेश को खाने वाले नहीं देने जा रहे, तो बांग्लादेश से पहले हमारे इंडिया को सुधार लो, थोड़ा सा एजुकेशन पे बात कर लो, पॉलिटिक्स को बात करनी है तो इन सब चीज़ पे बात ना करके उनको बात जिस टॉपिक पे करनी है वो गैम्बलिंग ऐप भाई अर्जुन अवार्ड वाले लोग, जितने बड़े बड़े अवार्ड जो मिले उनको, हम उनको गॉड मानते, भगवान मानते, वो लोग जब इन चीज़ का प्रमोशन कर रहे हैं तो भाई क्रिएटर्स को तो छोड़ दो, हर एक क्रिएटर ही करेगा ही सही। अब आप ही लोग सोचोगे भाई वो कर रहा है तो मैं क्यों नहीं कर रहा। पहले अभी अगर गवर्नमेंट इन जुआ वाले ऐप को बैन भी कर देना तो भी जिन लोगों को ज़्यादा लग चुकी है, लत लग चुकी है, मतलब मतलब जिन्होंने पचास साठ लाख, पचास साठ लाख तो ज़्यादा हो जाता है, लेकिन लाख दो लाख रुपया उन्होंने कर दिए हैं इन्वेस्ट, तो वो ऑफलाइन जुए वाली जगह पे जाएंगे, जहाँ ऑफलाइन जुए खेलते हैं उस जगह पे जाएंगे, वहाँ पे जुए लगाएंगे, वहाँ पर भी हार के आएंगे, क्योंकि उनको लत लग चुकी है। इससे मैं बोल रहा हूँ ना, आपका फ्यूचर नहीं है, इससे आपका डीमोटिवेशन होगा, आप डी डाउनवर्ड हो गए भाई। समझ जाओ बस आप लोग कि इस चीज़ पे आपको जाना गलत है। आप जो टॉपअप मारने के लिए करते हैं उनको तो मैं खैर गधा बोल रहा हूँ, क्रिएटर्स लोग भी थोड़ा सा आप इसको कम कर दीजिए, क्योंकि धीरे धीरे कम करना होगा, गवर्नमेंट इस पर ध्यान नहीं देगी। मेरे को तो नहीं लगता गवर्नमेंट का ध्यान खुलेगा, कुछ भी कर लोगे आप। न्यूज़ चैनल अगर आप ऑन करते हो, जो मैं बता रहा हूँ ना, इस लड़के के ऊपर 95 लाख का कर्ज है, 96 लाख का कर्ज है, और इसकी मम्मी बात नहीं करते, सब लोग इसको सट्टेबाज बोलते हैं। तो इसकी मैं स्टोरी आपको एक ही बात ये भी बताना चाहता हूँ कि ये बंदा पास है, मतलब जी मेंस जो रहते हैं वो पास है, बीटेक के लिए इसने जो फीस थी वो जुए में हार गया था, ठीक है, इसकी वजह से बीटेक भी नहीं कर पाया। और मैं बोल रहा हूँ कि अगर इसकी जॉब लगती तो आज ये ऊपर जाता रहता, डाउनग्रेड नहीं होता। आप सबको भी पता होगा बहुत ज़्यादा अलग अलग चीज़ टाइप के गैम्बलिंग ऐप आते हैं आजकल, कलर ट्रेडिंग वगैरह, टीम बना वो जीतो, वो सब चीज़ लीड टू डिस्ट्रक्शन है। आपको लगता है सिर्फ गुण पचास रुपये तो जा रहे, मैं कुछ लोग तो ऐसे होते हैं जो जॉब करते हैं आठ आठ हज़ार रुपये की और बोलते हैं पचास रुपये तो जा रहे हैं और मैं आठ हज़ार रुपये की जॉब कर रहा हूँ, आठ हज़ार रुपये से पचास हज़ार रुपये जा रहे हैं, कुछ नहीं मिलने वाला, सब आप हार जाओगे। एक दिन वो आठ हज़ार रुपये की जॉब भी आपकी चली जाएगी इस जुए वाली लत की वजह से। तो जुए वाली लत छोड़ दीजिए आप लोग। जो लोग बच्चे टॉपअप मारते हैं इसमें, तो गेम का टॉपअप मारना मना है। देखो मैं तो सच बताता हूँ, मैं तो नहीं करता टॉपअप। आप लोग अगर गैम्बलिंग ऐप करके टॉपअप करते हो तो आपसे बड़ा मूर्ख कोई नहीं है। अगर आपको लगता है कि फ्री फायर इंडिया वो सही है, देखो फ्री फायर इंडिया वाली जो सब चीज़ें ना वो सही है। अगर फ्री फायर मैक्स बैन हुआ तो आपका जितना टॉपअप है डायमंड है वो भी जाएगा। फ्री फायर बैन हुआ तो उसमें जो गया वो तो अब गया, उसको तो छोड़ दो आप, उसको तो वापस नहीं ला सकते आप। तो फ्री फायर इंडिया के लिए जो रो रहे हैं उनको भी मैं बोलता हूँ रोना धोना बंद करो, दूसरे गेम है, गेम्स को इंजॉयमेंट के लिए खेलो, गेम्स को आप आपके काम के लिए ऐसा काम मत बना लो उसको कि आपका जीवन है सब कुछ है। आप उसको सिर्फ एक इस तरीके से खेलो कि हाँ आपको ठीक है भैया हमको मजा आ रहा है। अगर आपको फ्री फायर इंडिया चाहिए, फ्री फायर इंडिया नहीं आ रहा है, दूसरे गेम पे शिफ्ट हो जाओ, क्या जरूरत है, प्ले स्टोर पर लाखों करोड़ों गेम है, दूसरे गेम खेल लो। पर आप फ्री फायर इंडिया के पीछे भागोगे या तो आप इसके इधर टॉपअप मारने के बाद पूछोगे, बिल्कुल भी नहीं कि आप फ्री फायर इंडिया आओगे, आप टॉपअप करोगे, नया इलाइट पास निकालूंगा। फ्री फायर बीजीएमआई आया था उसमें कैसा नया इलाइट पास, नया रॉयल पास आया था, बोया पास जो भी बोलते हैं उसको, वो आया था, उस प्रकार का हमें फ्री फायर इंडिया में आएगा। तो आप बिल्कुल भी ऐसा मत करना भाई। देखो गेम है, गेम में टॉपअप वगैरह मत करो, गेम का आपको रिटर्न नहीं मिलेगा। आप गेम में अगर दस लाख रुपए भी लगा दोगे ना तो उसका भी आपको रिटर्न नहीं मिलेगा कि गेम वाले आपको कहेंगे आपने दस लाख रुपए दो हज़ार इक्कीस में लगाए थे तो दो हज़ार पच्चीस में हम आपको उसके बारह लाख रुपए करके दे देंगे, वो नहीं है भाई।
आप अगर इसमें एक रुपया भी लगाओगे ना तो वो भी आपको रिटर्न नहीं मिलेगा, कैसे भी करके रिटर्न नहीं मिलेगा। आप लोग सोचते हो कि मैं टॉपअप करके यूट्यूब पे आ जाऊंगा, भाई बिना टॉपअप करे मेरे बहुत अच्छे सब्सक्राइबर है और एक चैनल नहीं है, मेरे तीन तीन चार चार चैनल थे, उन पर भी विदाउट टॉपअप करे बहुत ही अच्छे मेरे को सब्सक्राइबर मिलते हैं। अगर आपके अंदर टैलेंट है तो सब कुछ हो जाएगा, बट आप लोग गैम्बलिंग ऐप का बिल्कुल भी इस्तेमाल ना करना, ना टॉपअप के लिए करना। और ये मेरे दोस्तों, मेरे फ्रेंड लिस्ट वाले दोस्तों को मैं बताना चाहूँगा ना तो वो समझेंगे नहीं। देखो जो मूर्ख आदमी रहता है जिसको लत लग सकती है वो नहीं समझेगा। और वो बंदे की एज सिर्फ सत्रह साल है और वो टॉपअप करता है। मेरे गेम वाला भी वो बंदा बीटेक मतलब बीटेक की फ़ीस को जुए में खा के, खैर छोड़ो भाई ये सब बड़े लोगों की बात है, बट इस पर ना गवर्नमेंट कुछ करेगी ना कोई कुछ करने वाला है। बस अगर फ्री फायर क्रिएटर्स को कोई सुधार सकता था तो वो था स्काई लॉर्ड, अब वो भी नहीं सुधार पाएगा क्योंकि खैर छोड़ो उनकी हम बात नहीं करते, उनके नाम पे व्यूज़ नहीं लूटेंगे। लेकिन आप लोग जितना हो सके उतना गेमलिंग ऐप के प्रमोशन से बच के रहना। गेमलिंग ऐप आपके लपेटे में आएगा, एक एक नहीं, दो दो नहीं, तीन तीन नहीं, आपको हर महीने आपको पाँच पाँच वीडियो देखने को मिलेंगे, अलग अलग क्रिएटर से देखने को मिलेंगे। आपको हर बार जुए का, हर बार सट्टे का प्रमोशन आपको देखने को मिलेगा, तो उसका प्रमोशन आपको बिल्कुल भी एक्सेप्ट नहीं करना है, बिल्कुल भी आप उन सब चीज़ से दूर रखो। ये बंदा बहुत ही पैसा हार गया, उसने भी ऐसे ही सत्रह अठारह साल की एज में ही स्टार्ट किया होगा, पचास सौ रुपये जीता होगा, मैं बोलता हूँ पचास हज़ार रुपये जीत गया होगा वो, पर फिर बाद में नाइन्टी सिक्स लाख, भाई साहब दिमाग चकरा जाता है। नाइन्टी सिक्स लाख किसको कहते हैं? नाइन्टी सिक्स लाख भाई, एक करोड़ में चार लाख कम है। यहाँ तो चार लाख की कार लाने में पसीना आ जाता है एक मिडिल क्लास वाले आदमी को। उसने मिडिल क्लास ने नाइन्टी सिक्स लाख का कर्ज ले लिया है, सोचो अब उसको चुकाएगा कैसे। अब वो तो विजय माल्या भी नहीं है भाई कि मैं तो नहीं चुकाने वाला और जा रहा लंदन, ऐसा भी नहीं है भाई। इंडिया का है, गरीब है, गरीब की तो अब समझ जाओ भाई, आप लोग गरीब है तो गरीब का तो होना ही तय है। अगर पैसे वाला रहता ना तो ठीक है, वो लंदन भाग जाता कर्जा लेके, तो उसको माफ़ वाफ हो जाता। बाकी इंडिया में उसकी प्रॉपर्टी ले लेंगे कि वो ले लेंगे, कुछ करेंगे जो कर लेंगे कर लेंगे, उनका वो जाने। अपना काम था कि आप गेमलिंग ऐप का प्रमोशन ना करो। उस लड़के को मैं स्टैंड हूँ भाई, सुसाइड वुसाइड मत करना, अपना आ, रहना, और किससे डर नहीं पड़ा, किसी के बाप से डर नहीं पड़ा, नहीं चुकाना पैसा, जाओ क्या कर लोगे, नहीं चुकाना पैसा, नहीं चुकाना क्या कर लोगे, जाओ खुल के जियो भाई, खुल के जियो, जेल में डाल देंगे। इसका इसमें कुछ ऐसा तो नहीं लिखा है कि आपको शूट कर देंगे, फांसी दे देंगे, आपने पैसे जेल में डाल देंगे, जेल में ज़िंदगी बिता लेंगे भाई, चिंता नहीं करना। ऐसा इतना लोड लेना ही नहीं ज़िंदगी में, ठीक है। किसी भी चीज़ का लोड तो आपको लेना ही नहीं है ज़िंदगी में। गेम खेलना है आराम से खेलो, गेम में टॉपअप अरे काय का टॉपअप है, ऐसे ही मैं मार देता हूँ। आ जाओ चार बंदे लाइव स्ट्रीम देखा करो, मैं चार बंदों को यूँ निपटा देता मैं विदाउट गन स्किन। तो भी फिर भी तुम लोग बस गेमलिंग ऐप से दूर रहा करो, मेरा यही निवेदन है। बच्चे लोग हैं, मेरी ऑडियंस बहुत ही छोटी ऑडियंस है, नए नए लैपटॉप वाले प्लेयर है, तो लैपटॉप वाले प्लेयर भी बहुत ज़्यादा इनको गेमलिंग का एडवर्टाइज आता है, लैपटॉप पीसी प्लेयर है मेरी ऑडियंस। तो प्लीज़ मैं आप लोगों से एक ही निवेदन करता हूँ कि आप लोग कैसे भी करके गेमलिंग ऐप, सट्टेबाजी ऐप का प्रमोशन ना करो। अगर आपको कहीं पर भी देखने को मिले फ्री डायमंड, मत जाओ, फ्री में कुछ नहीं मिलता, फ्री में कुछ नहीं मिलता, फ्री में तो आपको आपकी वो जो लिखने वाली पेंसिल रहती है ना, वो भी नहीं मिलती है, आपको एक पेन भी फ्री में नहीं मिलता है। इसलिए मैं वो कह रहा हूँ कि आप प्लीज़ मत जाइए वहाँ पर। गेमलिंग ऐप पर आपको थंबनेल पर बताएंगे फ्री डायमंड, लेकिन अंदर बताएंगे कि ये ऐप डाउनलोड करो। ऐसा कुछ भी नहीं होता है, कुछ भी नहीं होता है, कुछ भी नहीं होता है। फ्री में आपको कुछ नहीं मिलता है, प्लीज़ उस पर आप ना जाइए। फिलहाल आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर देना और इसको अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करना जो सट्टेबाजी खेलता है और आपको सिखाता है कि नहीं भाई उसको चलने ही नहीं देगा। वो लोग भाई उनकी आदत ही ऐसी पड़ गई कि वो चलने ही नहीं देंगे, बट नहीं चलने दो। बस आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं हम नेक्स्ट और मज़ेदार वीडियो में। जय हिंद दोस्तों।